हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Educational Adda में। दोस्तों, हम लोग स्पीडी के द्वारा लाया गया current affairs का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस देख रहे थे, जिसमें हम लोगों ने साढ़े सात सौ क्वेश्चन को कवर कर लिया है। इसमें टोटल 812 क्वेश्चन है, तो बाकी बचा हुआ जो क्वेश्चन है दोस्तों उसको आज के सेट में कवर कर देंगे। ये सेशन आज का लास्ट होगा, आज के स्पीडी का लास्ट क्वेश्चन सेशन होगा हम लोगों का। तो अगर आपने पहले का वीडियोज़ नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा, क्योंकि आने वाले सारे बिहार के जो भी एग्जाम है वो उसके लिए ये current affairs काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए देखते हैं आज के सेशन को। पहला क्वेश्चन है, महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Mumbai Indians के द्वारा जीता गया। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड सरकार किस शहर में स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी स्थापित करेगी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हल्द्वानी में करेगी। अगला क्वेश्चन है, online text editing platform Grammarly के सीईओ कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, राहुल रॉय चौधरी बने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एशियाई हॉकी महासंघ ने किस देश के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड से सम्मानित किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Bharat. Bharat के द्वारा देश के हॉकी महासंघ को बेस्ट ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मिस्र। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 22 मार्च को मनाया जाता है। आपको बता दें दोस्तों, 22 मार्च को हमारा बिहार का बिहार दिवस भी मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, G twenty sustainable financing working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उदयपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, call before you did app को किसने लॉन्च किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नरेंद्र मोदी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स 2023 का टाइटल किसने जीता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Sergio Perez. Next question है, कॉफ़ी हाउस कंपनी स्टारबक्स के सीईओ के पदभार किसने ग्रहण किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Laxman Narasimhan. अगला क्वेश्चन है, आईएसएसएफ विश्व कप निशानेबाजी चैंपियनशिप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में किसने गोल्ड मेडल जीता है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सरबजीत सिंह के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने किस भारतीय अमेरिकी अभिनेत्री को नेशनल ह्यूमैनिटी मेडल प्रदान किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मिंडी कलिंग को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय संकट से जूझ रही Swiss bank Credit Suisse bank का अधिग्रहण किसने किया है? तो आपको बता दें इसका अधिग्रहण यूबीएस ग्रुप के द्वारा किया गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा option number D UBS group. Next question है, हाल ही में किसे किसने इंडियन वेल्स मास्टर्स का सिंगल टाइटल जीता है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कार्लोस अल्काराज के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एटीपी मास्टर्स 1000 का खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रोहन बोपन्ना बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में राष्ट्रीय सिनेमा राजनीति शुरू की है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी संयुक्त अरब अमीरात। अगला क्वेश्चन है, PM Mitra mega textile park कितने राज्यों में स्थापित किया जाएगा? तो ध्यान रखिएगा सात राज्यों में स्टार्ट किया जाएगा PM Mitra mega textile park. Next question है, स्काई टैक्स द्वारा जारी दुनिया के टॉप एयरपोर्ट की लिस्ट में कौन सी एयरपोर्ट टॉप पर रही है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट टॉप पर रही है दुनिया भर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राम सहाय प्रसाद यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बैंक मुंबई इंडियंस का ऑफिशियल बैंक पार्टनर बना है? तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक बना है मुंबई इंडियंस का ऑफिशियल बैंकिंग पार्टनर। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस सुरक्षा बल में पूर्व अग्निवीरों के लिए 10% आरक्षण की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सीआईएसएफ के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इंटरनेशनल पब्लिकेशन सेंट्रल बैंकिंग ने किसे गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 से सम्मानित किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा शक्तिकांत दास, जो कि आरबीआई के गवर्नर हैं, उसे गवर्नर ऑफ the year 2023 से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई artificial intelligence chatbot GPT four को किसने लॉन्च किया है? तो इसे ओपन एआई के द्वारा लॉन्च किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? तो वंदे भारत चलाने वाली पहली महिला सुरेखा यादव बनी है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किसे सी चेंजर्स क्लाइमेट पहल का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, श्रेया घोड़ावत को सी चेंज क्लाइमेट का एम्बेसडर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी को हाल ही में आरबीआई की ओर से इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का दर्जा मिला है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ईडा को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नई दिल्ली में किया गया जी ट्वेंटी फ्लावर फेस्टिवल का आयोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचानवे ऑस्कर अवार्ड सेरेमनी में किस मूवी के सॉन्ग नाटू नाटू को ओरिजिनल सॉन्ग कैटेगरी का अवार्ड मिला है? तो Naatu Naatu song R R R movie का है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ अनुसंधान, प्रौद्योगिकी और नवाचार सहयोग पर एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मैक्सिको के साथ ये समझौता किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर अवार्ड 2023 में बेस्ट एक्टर एक्ट्रेस का अवार्ड किस अभिनेत्री ने जीता है? तो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिशेल यो ने जीता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका की कौन सी बैंक ने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सिलिकॉन वैली बैंक का भी दिवालिया हो गया है। अगला क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने किस राज्य में विश्व के सबसे लंबे railway platform Hubli railway platform जो कि 1507 मीटर लंबी है का उद्घाटन किया है? तो ये कर्नाटक में स्थित है। इसका सही answer option number C Karnataka में स्थित है, हुबली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संतोष ट्रॉफी के छिहत्तरवें संस्करण का खिताब किस टीम ने जीता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कर्नाटक के द्वारा जीता गया है संतोष ट्रॉफी छिहत्तरवां का खिताब। ये किस खेल से संबंधित है? तो ये फुटबॉल से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेष भारत ने किसे हराकर प्रतिष्ठित ईरानी कप का खिताब जीता? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मध्य प्रदेश ने ईरानी खिताब को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौसेना कमांडर के सम्मेलन 2023 के पहले संस्करण का आयोजन किस विमानवाहक पोत पर किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आईएनएस विक्रांत पर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के 21वें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सयांतन दास बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वन्यजीव विश्व वन्यजीव दिवस 2023 का थीम क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, partnership for wild life conservation. अगला क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने एएफआई राष्ट्रीय थ्रो प्रतियोगिता में मेंस शॉटपुट इवेंट में गोल्ड मेडल जीता? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तेजिंदर पाल सिंह तूर के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरसाइज डस्टलिक 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? तो डस्टलिक का आयोजन भारत और उज्बेकिस्तान के बीच होता है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक कौन है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, रचना विश्व विश्व विश्वत रावत, रचना विश्वत रावत के द्वारा लिखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो ये डी गुकेश को किया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वित्तीय संकट से जूझ रहे श्रीलंका को कितने बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज दिया है? यहाँ पैकेज होगा, पैकेज दिया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तीन बिलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप का महिला एकल खिताब किसने जीता? तो अनुपमा उपाध्याय के द्वारा जीता गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने किसे अपना साइंस चीफ नियुक्त किया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, निकोला फॉक्स को अपना नया साइंस चीफ नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसे स्कॉटिश नेशनल पार्टी के अगले नेता के रूप में चुना गया? इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Humza Yousaf को। Next question, Indian men's hockey team के नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्रेग फुल्टन को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय कृषि मंत्री ने किस शहर में एग्री यूनिफेस्ट का उद्घाटन किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बेंगलुरु को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कितने एच टी टी चालीस बेसिक ट्रेड एक्स एयरक्राफ्ट की खरीद को मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सत्तर को। हाल ही में हाल ही में केंद्र सरकार ने कितने एच टी टी चालीस बेसिक ट्रेड एयरक्राफ्ट की खरीद को मंजूरी दी है? तो सत्तर एयरक्राफ्ट को खरीदने की मंजूरी दे दी है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में समीर खाखर का निधन हो गया, उसका संबंध किस क्षेत्र से था? किस किस क्षेत्र से? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यह एक अभिनेता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 का थीम क्या है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, global science for global wellbeing. अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला देश का पहला हाई कोर्ट कौन बन गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, केरल हाई कोर्ट बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आयुष्मान खुराना को। अगला क्वेश्चन है, शतरंज में भारत के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, विघ्नेश एन आर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हरियाणा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला एग्री चैटबॉट अमा क्रूसाई कहाँ लॉन्च किया गया है? तो इसे उड़ीसा में लॉन्च किया गया अमा क्रूसाई को। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, बी we are Subramaniam बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रूस ने किस देश के साथ न्यू स्टार्ट नामक संधि को तोड़ दिया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अमेरिका के साथ था रूस का न्यू स्टार्ट समझौता, जो कि तभी उसने तोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया है? तो द कश्मीर फाइल को दिया गया। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब किस क्रिकेट टीम ने जीता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सौराष्ट्र के द्वारा जीता गया है। अगला क्वेश्चन है, बाफ्टा अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Austin Butler को मिला है। दोस्तों, हमारे इस सेशन का और स्पीडी के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का ये लास्ट क्वेश्चन है। अब तक की सीरीज कैसी लगी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, हमको आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। तो क्वेश्चन है लास्ट क्वेश्चन, भारतीय थल सेना का अगला उप प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों, इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट करके बताइए। और अब तक वीडियो कैसी लगी और आपकी जर्नी मेरे साथ कैसी रही कमेंट करके बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेट में किसी और सेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।